नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट में निकली हुई वैकेंसीज के बारे में। तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि इलाहाबाद हाई कोर्ट में क्लर्क्स के 102 पदों पर दोस्तों वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे इस वैकेंसीज के बारे में डिटेल में कि इस वैकेंसीज में आपको अप्लाई करने के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होने चाहिए और जो भी अदर डिटेल्स ज़रूरत होगी आपके लिए वो हम जानेंगे। और आपको जो आपकी एप्लीकेशन फॉर्म होगा वो आपको ऑनलाइन भरना है, ऑफलाइन भरना है, एप्लीकेशन फ़ीस कितनी होगी, तो पूरी डिटेल हम इस भर्ती में जानेंगे। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो सबसे पहले मैं आपके लिए इस भर्ती की Official Notification दिखा देता हूँ। तो यह है दोस्तों इस भर्ती की Official Notification, आप देख सकते हैं यहाँ पे इलाहाबाद हाई कोर्ट, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों पूरी Official Notification मैं आपको पहले दिखा देता हूँ, उसके बाद में इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे, ठीक है। आप देख सकते हैं ये जो एप्लीकेशन है ये इलाहाबाद हाई कोर्ट की वेबसाइट पर 17 जुलाई 2020 को अपलोड की गई है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर इसके कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं जो कि आपके लिए पढ़ना बहुत ज़रूरी है इसको फॉर्म को फिलअप करने से पहले, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों इसी के नीचे एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट भी दिया गया है, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरने हैं आपके लिए, इसलिए यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म का जो है वो फॉर्मेट भी दिया गया है। तो नेम ऑफ पोस्ट है दोस्तों लॉ क्लर्क। उसके बाद में आपका जो लास्ट डेट होगी वो 8 अगस्त 2020 होगी टिल 5 पी एम, मतलब 8 अगस्त 2020 तक आपके शाम को 5 बजे तक एप्लीकेशन फॉर्म इलाहाबाद हाई कोर्ट में पहुंच जाने चाहिए। तो किस पते पर आपके लिए ये एप्लीकेशन फॉर्म भेजना है और क्या-क्या चीज़ की इसमें ज़रूरत होगी आपके लिए, पूरी पूरी डिटेल मैं आपके लिए देने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले हम चलते हैं सरकारी रिजल्ट की Official Website पर, जहां पर मैं आपके लिए इस भर्ती के बारे में बिल्कुल डिटेल में बता देना चाहता हूं। ये देखिए दोस्तों, हम आ चुके हैं इस समय सरकारी रिजल्ट की Official Website पर, जहां पर मैं आपके लिए बताऊंगा इस भर्ती के बारे में पूरी डिटेल में। ये उसकी दोस्तों शॉर्ट इन्फॉर्मेशन हो गई। उसके बाद में हम अगर नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर जो टोटल पोस्ट हैं दोस्तों यहाँ पे वो हैं 102, ठीक है। उसके बाद में आपकी एप्लीकेशन बिगन 19 जुलाई 2020 से, last date for apply offline 8 अगस्त 2020 तक। उसके बाद में दोस्तों आपकी जो एग्जाम डेट है वो सितंबर 2020 में होना है। Admit Cards भी आपके सितंबर से पहले आ जाएंगे। उसके बाद में आपकी जो एप्लीकेशन फ़ीस होगी वो जनरल, ओबीसी, एससी और एसटी सभी के लिए तीन सौ रुपये होगी। और आप जो एग्जामिनेशन फ़ीस है वो डिमांड ड्राफ्ट के जरिए आप अपनी एग्जामिनेशन फ़ीस दे सकते हैं।
उसके बाद में दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसकी एज लिमिट की। तो अगर एज लिमिट की हम यहाँ पर बात करें आपसे तो सबसे पहले बात करते हैं पोस्ट नेम। तो पोस्ट नेम होगा लॉ क्लर्क ट्रेनिंग। उसके बाद में दोस्तों आपकी टोटल पोस्ट हैं 102 और आपकी जो एज लिमिट होगी वो होगी 21 साल से 26 साल के बीच में। तो 21 साल से 26 साल के बीच में अगर आपकी एज है और आपके पास में ये डिग्री है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। तो कौन-कौन सी एलिजिबिलिटी होगी आपके लिए, डिग्री क्या ज़रूरत होगी, वो दोस्तों ये है, आप ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पर जो आपकी एलिजिबिलिटी है इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए वो है आपकी बैचलर डिग्री इन लॉ, मतलब आपके लिए एलएलबी का कोर्स किया हुआ होना चाहिए तीन साल या फिर पाँच साल का। तो एलएलबी की हुई होनी चाहिए आपने, और एलएलबी में आपके पास में फिफ्टी परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आप यहाँ से आके इसका download notification form and application form जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं और Official Website पर भी आप यहाँ से जा सकते हैं। तो यहाँ पर हम अभी चलते हैं इसकी Official Website पर। यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया, आप सबसे ऊपर ही देख रहे होंगे advertisement of law clerks training 2020-21, ये पीडीएफ है। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, देख लीजिए मैं आपको हाईलाइट करके दिखा देता हूँ, ये है इसकी पीडीएफ। जैसे ही आप पीडीएफ पर दोस्तों क्लिक करेंगे ये पीडीएफ क्या है डाउनलोड हो जाएगी और यहीं पर इसी पीडीएफ में आपका जो है वो एप्लीकेशन फॉर्म भी दिया हुआ है। तो इसको मैंने डाउनलोड कर लिया है। अभी मैं इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ जिससे आपको साफ-साफ बिल्कुल दिखाई देने लगे। तो दोस्तों एक बहुत महत्वपूर्ण बात मैं आपको इसमें बता दूँ कि ये जो वैकेंसीज हैं ये कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे हैं एक साल के लिए, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों 102 पोस्ट हैं और आपकी जो सैलरी होगी वो आपकी होगी पंद्रह हज़ार पर मंथ फिक्स, ठीक है। पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ आपकी सैलरी होगी। एज लिमिट आपकी इक्कीस से छब्बीस साल होगी। लास्ट डेट अट्ठारह अगस्त 2020 है और आपकी जो 21 से 26 साल एज होगी वो 1 जुलाई 2020 के लिए काउंट की जाएगी। उसके बाद में दोस्तों हम नीचे आ जाते हैं, आपको मैं एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट भी दिखा देता हूँ और कुछ महत्वपूर्ण बातें इसमें और बता देता हूँ। आठ आठ दो हज़ार बीस मैंने बता ही चुका है आपके लिए ये पूरी। और यहाँ पर जो आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पर ज़रूरत हैं वो ये हैं, आपके पास में दोस्तों कंप्यूटर नॉलेज होना चाहिए तभी आप इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे, क्योंकि सिंपल सी बात है कि क्लर्क्स की वैकेंसी है तो आपके लिए कंप्यूटर पर ही काम करना है। तो अगर आपके पास में कंप्यूटर नॉलेज है और आप data entry, word processing and computer operation में सक्सेसफुल हैं, अच्छी तरह से काम कर लेते हैं, तभी आपको इस फॉर्म के लिए अप्लाई करना चाहिए। उसके बाद में दोस्तों सिलेक्शन प्रोसीजर आपका होगा फॉर मेकिंग सिलेक्शन आपके जो है वो ओनली इलाहाबाद बेंच में हेल्ड होगा, ठीक है। Candidate for interview will be called only after screening. तो आपके लिए क्या होगा, इंटरव्यू भी होगा इस भर्ती में, जो कि आपके स्क्रीन स्क्रीनिंग टेस्ट के बाद में लिया जाएगा। नेचर ऑफ वर्क, आप इसका ये जो फॉर्म है पूरा नोटिफिकेशन है, इसको मैं लिंक दे दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं और इस लिंक इस नोटिस के लिए पूरा पढ़ सकते हैं। नीचे दोस्तों आप देखेंगे अगर how to apply, इसको पूरा पढ़ लें, उसके बाद में ही ये एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करें। और एप्लीकेशन फॉर्म जो है आपकी वो ये दी हुई है, ठीक है, ये आपकी एप्लीकेशन फॉर्म दी हुई है पूरी यहाँ पे, इसको आप प्रिंट निकाल के और इलाहाबाद हाई कोर्ट के ऊपर लिखे हुए एड्रेस पर भेज दें, ठीक है। यहाँ पर आपका सिग्नेचर वगैरह हो जाएगा पूरा, जो है तीन सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट लगा के आप इसको भेज सकते हैं, ठीक है। तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।